Welcome friends, my name is Munish. आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Munish Math। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है geogebra tutorial नंबर फाइव। सबसे पहले मैं geogebra की वेबसाइट ओपन करता हूं, geogebra dot O R G, geogebra dot O R G. ये मेरे पास geogebra की वेबसाइट ओपन हो गई है। इसमें मैं लॉगिन कर रखा है मैंने पहले ही, ठीक है। तो मैं इसके होम पेज पर ले चलता हूं। यहाँ पर हम geogebra पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद मैंने पहले भी आपको बताया है कि हम काम करते हैं geogebra क्लासिक में, तो मैं geogebra क्लासिक पर क्लिक करता हूं। और इससे भी पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आपने मेरे geogebra के tutorial नंबर एक से लेकर चार तक नहीं देखे हैं तो प्लीज इस वीडियो को देखने से पहले उनको भी जरूर देख लें ताकि आपकी कंटिन्यूटी वहीं से बनी रहे। और आज का जो tutorial है इसमें हमारे पास जो टूल है वो हम इस circle से रिलेटेड करेंगे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड हमारे पास टूल्स कौन-कौन से हैं, सब टूल इसमें है circle with centre through point, circle with centre and radius, फिर कॉम्पास, फिर है circle थ्रू थ्री पॉइंट्स, फिर semicircle through two points, circular arc, circumcircular arc, फिर है सर्कुलर Sector, फिर है सर्कम सर्कुलर Sector. तो मैं पहला टूल लेता हूं circle with centre through point, ठीक है। तो यहां पे मैंने एक पॉइंट लगाया, इसके बाद ये देखें अपने आप circle बनना शुरू हो गया है, ठीक है। कि मैंने जो ये ए पॉइंट लगाया था ये इसका सेंटर था, इसके ऊपर अपने आप कितना भी बड़ा आप circle ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। यहां से ये circle ड्रॉ हो गया है। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे पॉइंट लगाता हूं सी, फिर circle ड्रॉ होना शुरू हो गया है, ठीक है। पॉइंट लगाता हूं तो ये circle ड्रॉ हो गया है, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको पहले भी बताया था ये हमारे पास है इसका बैक टूल, मतलब जितने भी स्टेप आपने चले हैं वन बाय वन आप यहां से बैक जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद सेकंड इसमें है हमारे पास circle with centre and radius. मैं ये वाला टूल लेता हूं, यहां पे मैं एक पॉइंट लगाया तो मेरे पास एक विंडो ओपन हो गई है, ठीक है। यहां से ये विंडो मेरे से मांग रही है कि रेडियस कितना देना चाहता हूं मैं। मान लो मैंने रेडियस दिया पांच, ओके किया, तो ये मेरे पास जो circle ड्रॉ हो गया है उसका रेडियस कितना है, फाइव है, ठीक है। फाइव सेंटीमीटर इसका रेडियस है, ठीक है। और इस विंडो के बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूं कि ये विंडो जो है वो हमें बताती है कि हमने ग्राफ पर क्या कुछ ड्रॉ कर रखा है, ओके। तो नेक्स्ट हमारे पास है कंपास का टूल है हमारे पास, जैसे ये वाला टूल है कंपास का, ठीक है। इस टूल को लेने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, पहले दो पॉइंट चाहिए रेडियस के लिए, ठीक है। जब हमें रेडियस पता लग गया कि हमने कितना लेना है, उसके बाद ही circle ड्रॉ होगा, ठीक है। तो मैं पहले दो पॉइंट लगा लेता हूं, जैसे ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। अब मैं कंपास का टूल लेता हूं यहां से, तो पहले मैं ए पर क्लिक करता हूं, फिर जब मैं बी पर क्लिक करता हूं तो इसको पता चल गया कि रेडियस कितना लेना है, ठीक है। तो ए बी इसका रेडियस बन गया हमारे पास, तो ये circle ड्रॉ हो गया ए बी रेडियस का, ओके। उसके बाद नेक्स्ट टूल है हमारे पास circle थ्रू थ्री पॉइंट्स, ठीक है। इस circle को ड्रॉ करने के लिए हमें पहले तीन पॉइंट्स का होना जरूरी है। तो जैसे ये मैं अगर टूल लेता हूं तो यहां पे एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट, ठीक है, तो तीसरा पॉइंट मैं कहीं भी उस circle के ऊपर लूंगा, अपने आप आ जाएगा, कहीं भी मैंने लेना है। तो ये देखें तीन पॉइंट्स के बीच में पास होता हुआ एक circle हमारे पास ड्रॉ हो गया। यहां पे अलग से ले लेते हैं, पहला पॉइंट डी लिया, फिर ई लिया, ठीक है, और फिर एफ मैं कहीं भी इस circle पे ले सकता हूं, कितना बड़ा भी मैंने circle बनाना है मैं बना सकता हूं। तो ये देखें एफ तीन पॉइंटों के बीच में पास होता हुआ एक circle मेरे पास फिर से आ गया है। तो मैं पहले बैक करता हूं इसको नेक्स्ट टूल के लिए। अगला टूल है हमारे पास semi circle through two points, ठीक है। इस टूल को लेता हूं मैं, पहला पॉइंट लगाया ए, देखो बी पॉइंट में कहीं भी लगाऊंगा तो ये एक सेमी circle ड्रॉ हो जाता है, ठीक है। ये है हमारे पास सेमी circle का टूल। इसी तरह नेक्स्ट टूल है इसमें सर्कुलर Arc का, ठीक है। सर्कुलर Arc का टूल लेता हूं मैं, यहां पे मैंने पॉइंट सी लगाया, जब भी मैं डी पॉइंट लगाऊंगा तो ये देखें इसके ऊपर मैं ऐसे करके एक Arc ड्रॉ कर सकता हूं, ठीक है, डी पॉइंट से, और सी जो होगा वो उसका सेंटर पॉइंट होगा, ओके। तो ये देखें एक Arc ड्रॉ हो गई है, सी क्या है इस Arc का सेंटर पॉइंट है। इसके बाद है हमारे पास सर्कम सर्कुलर Arc, ठीक है, इसको लेते हैं, एफ पॉइंट लगाया, जी पॉइंट लगाया, फिर देखें ये देखिए उनके बीच में से पास होता हुआ हमारे पास एक circle आ जाता है, यहाँ पे एक एच पॉइंट आ गया, ठीक है, सर्कम सर्कुलर Arc इसको कहते हैं। इसके बाद वाला हमारा टूल है सर्कुलर Sector. हमने Sector ड्रॉ करना हो, ठीक है, तो पहले एक पॉइंट लगाया आई, फिर जे लगाया, ये देखिए जब मैं के पॉइंट लगाऊंगा तो यहाँ पे मेरे पास एक Sector ड्रॉ हो गया एक circle का, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास सरकम सर्कुलर Sector, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट लगाया एल, एम पॉइंट लगाया, ये देखिए जब मैं एन पॉइंट लगाऊंगा तो ये हमारे पास क्या बन गया, एक सरकम सर्कुलर सेगमेंट बन गया है, Sector सॉरी, ठीक है। आपको ये जो टूल मैं करवा रहा हूं एक बार देखने में लगता होगा कि इनका यूज क्या है, ठीक है, लेकिन जब मैं आपको इसकी एडवांस tutorial करवाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि इनके यूज से हम बहुत बड़े-बड़े क्वेश्चन, बहुत बड़ी-बड़ी डायग्राम्स और एप्लेट बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम जो टूल्स करेंगे वो करेंगे एलिप्स का, हाइपरबोला का, पैराबोला का, इसके बारे में पढ़ेंगे। Thank you. अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और मेरी Videos को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।